मैं बिहारी आदमी और बिहारी आदमी के साथ क्या है ना, इतनी सारी लड़कियाँ एक साथ देखने को नहीं मिलती हैं। आ, तो यहाँ आशिक लोग बहुत दिख रहे हैं मुझे, आशिकों के गम भी हैं, तो उनका ना भविष्य मैं एक चार पंक्तियों में रखूँगा, फिर अपनी कहानी पे आऊँगा कि ए हसीना तुम सारा जहाँ हो गई, ए हसीना तुम सारा जहाँ हो गई, हम कहाँ तुम कहाँ से कहाँ हो गई, थोड़ा मौका तो देती लायक होने का, थोड़ा मौका तो देती लायक होने का, जब तक लायक हुए दो बच्चों की माँ हो गई। Okay, so dog lovers in the house, dog lovers, कुत्ते किसको किसको पसंद है डॉग लवर्स? तो ये कहानी जो मैं सुना रहा हूँ, this is of a Labrador. ये एक लैब्राडोर की कहानी है, मेरी कहानी है। मुंबई कौन कौन गया है? People have been to Mumbai. Okay, so ये कहानी नवी मुंबई के आसपास के एरिया की है, ठीक है। सो, uh, मेरा नाम अभिषेक, सबसे अंत में बता रहा हूँ, ये कहानी है मेरी और गिली, गिली इज द लैब्राडोर, ठीक है। मेरी नई नई जॉब लगी, नई जॉब लगी मुंबई में, बीकेसी कुर्ला में जॉब लगी। मैं घर ढूँढने लगा, वहां पे एक स्टेशन है घनसोली स्टेशन। तो क्या है, अपनी औकात अनुसार वहां घनसोली स्टेशन के पास मैंने फ्लैट ढूंढा, मिल गया फ्लैट। और वहां ना प्रथा है कि लोकल स्टेशन के पास ही ढूंढा जाता है, जो भी फ्लैट है, घर है। मुझे मिला, वहां मैं चला गया, ढूंढने लगा। और इंडिया में क्या है ना, आप जितने भी बड़े हो जाओ, आपका घर सेट करने के लिए आपकी माँ आती है। तो वहां पे भी फर्स्ट फ्लोर पे, फर्स्ट फ्लोर पे फिर मेरी माँ आई, घर वर सेट करने लगी। तो माँ ने ना ऊपर से आवाज़ दी, फर्स्ट फ्लोर से आवाज़ दी कि विक्की जाओ ब्रेड ले आओ। तो विक्की मेरा घर का नाम है, कि विक्की जाओ ब्रेड ले आओ। ये सुनते ही ना एक लैब्राडोर कुत्ता आया, वो ऐसे लेफ्ट साइड सर झुकाया, राइट साइड सर झुकाया, ऑब्जर्व किया, कुछ हल्का सा भौंका और बैठ गया, जैसे कुछ कहना चाहता था और रुक गया। अब कुत्ते की जबान है, कैसे समझोगे आप। तो मेरे जेब में फिर भी पार्लेजी रखा हुआ था, मैंने दे दिया। लैब्राडोर है, पार्लेजी तो खाएगा नहीं, नहीं खाया। और, और मुझे बड़ा अफसोस हुआ क्योंकि उस टाइम मेरा कई बार नाश्ता हुआ करता था पार्लेजी और चाय, तो, तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ, पर कोई नहीं, समय निकला और बस मंडे को मेरी जॉब का पहला दिन, मैं निकला अपने घर से तैयार वैयार होके चमक के एकदम। और घनसोली स्टेशन जैसे वहाँ कैसा होता है कि सड़क रहेगी, फिर एक रेलिंग रहेगी, फिर पटरियाँ रहती हैं। तो वो रेलिंग एक जगह से कटी हुई थी, तो मैं सड़क से गया, रेलिंग के अंदर से घुस के पटरियों के रास्ते गाना सुनते हुए मस्त लोकल स्टेशन की तरफ बढ़ रहा था। पूरी भीड़ उधर ही जा रही थी। सुनते टाइम ना बस पीछे से एक भौंकने की आवाज़ आने लगी। तो भौंकने की आवाज़ धीरे धीरे मेरे पास आती गई और कुछ टाइम बाद वही लैब्राडोर कुत्ता मेरे सामने खड़े होके मेरे ऊपर जोर जोर से भौंक रहा था। और ये वो, वो नॉन कोविड, कोविड के पहले का टाइम था जिसमें आपका चेहरा दिख जाया करता था। तो क्या है, आप झेप जाते हो कि ये क्या हो रहा है। तो मैं फिर इधर उधर पटरियां बदल के कैसे भी मैं घनसोली स्टेशन पहुंचा। तीन लोकल छुट मतलब छूट गई मेरी उस कुत्ते के कारण। और मैं बस वो लोकल पकड़ा, मैं पहुंचा कुर्ला, कुर्ला बीकेसी में मेरी जॉब लगी थी। वहां पे काम किया। वहां पे भी कुछ कुत्ता प्रजाति के लोग थे।
उन्होंने पूरा दिन कुछ ना कुछ समझाने में ऐसा मेरा डीले कर दिया कि शाम को मेरे फिर दो तीन लोकल छूटी, मैं आया स्टेशन पे उतरा प्लेटफॉर्म पर, पर खुश था कि वो कुत्ता अभी शाम को नहीं है। वो मुझे सुबह रोक रहा था पटरियों पे जाने पे, शाम को नहीं था, मैं पटरियों से मस्त घूमते हुए गया। बस वहां पे एक चौराहे पहले मैं देखा वो कुत्ता मुझे घूर रहा है, जैसे बोल रहा हूँ कि I am watching you, वो ऐसे मुझे घूर रहा था। समय निकला, मुझे अच्छा लगने लगा। रोज सुबह मुझे वो जब रोकने लगा पटरियों पे जाने से, मुझे अच्छा लगने लगा। तो मेरे नौ मिनट बढ़ चुके थे। अब मैं प्लेटफॉर्म पे जाने के लिए जाता था, स्टेशन ओवर ब्रिज से होके फिर जाता था, आठ नौ मिनट बढ़ गए, ठीक है। ये एक हफ्ता चला। एक दिन जब मैं उतर रहा था, ये शाम के टाइम, क्योंकि अभी तक उसने शाम को नहीं रुका था, शाम के टाइम मैं बस ट्रेन से उतरा, निकला तो देखा वही कुत्ता था सामने। मैं सोचा इधर उधर से भाग के कहीं निकल जाऊं, वरना लौटते वक्त भी मुझे सीढ़ियों के ऊपर से जाना पड़ेगा। पर मुझे ध्यान आया कुत्ते सूंघ भी लेते हैं, तो उसने मुझे सूंघ लिया, रोक लिया, मुझे भौंक भौंक के उसने फिर क्या, अब मेरा सुबह शाम का नौ नौ मिनट बढ़ चुका था, मुझे नौ नौ अठारह मिनट मुझे सिर्फ अपने वॉकिंग पे लगाने थे कुत्ते को कन्विंस करने के लिए कि हाँ भाई मैं पटरियों पे नहीं चल रहा हूँ। ये अच्छा लगने लगा था। कई बार होता है ना कि उससे क्या कनेक्शन है मेरा, पर मुझे अच्छा लगने लगा था। मैं जब सुबह ऑफिस जाता था, आता था, मैं पीछे घूम घूम के देखता था कि अरे वो आ रहा है कि नहीं, किधर है वो, और नहीं दिखता था, रुक जाता था, फिर वो आता था जैसे बोल रहा हूँ कि हाँ मैं आ गया। तो ये अच्छा लग रहा था मुझे, emotionally I was feeling good. एक महीना गुजरा इस आदत में, एक महीना गुजरा। एक दिन जब मैं शाम को उतरा तो मुझे वो नहीं दिखा स्टेशन पे। मैं थोड़ा घबरा गया, मैं कंफ्यूज था कि मैं क्यों सोच रहा हूँ, मैं क्यों सोच रहा हूँ उसके बारे में, वो एक कुत्ता ही तो है। पर मन में कहीं ना कहीं ख्याल था कि नहीं वो दिखना चाहिए। मैं स्टेशन पर ढूंढा, नहीं मिला, फिर सीढ़ियों पे चढ़ा, जाने लगा, और बस उस ख्याल से कि जो भी बुरा सोच रहा हूँ वैसा कुछ ना हुआ हो। बस गया, आगे बढ़ा तो एक जगह वो आ, कुत्ता जख्मी था, उसको थोड़ा जख्म लगा हुआ था, तो मैं उसको तुरंत वहीं से उठा के ऑटो में लेके गया, जो भी डॉक्टर होते हैं कुत्तों के डॉक्टर, वहाँ लेके गया। उसको थोड़े बहुत जो भी दवाइयाँ बांधना था, खपच्चा लगाना था, सब लगाया। मैं लेके ऑटो से आया और ऑटो से बस उतरा ही था कि उस सोसाइटी के बगल में एक बंगलो था, उससे बूढ़े से अंकल बाहर आए और वो जोर से चिल्लाया कि अरे ये गिली को लेकर कहाँ जा रहे हो। तो मुझे उस दिन पता चला कि इस, हाँ बेटा, तो मुझे उस दिन पता चला कि ये एक आ, इस इस कुत्ते का नाम गिली है, लेब्राडोर का नाम, और ये मादा है। सो क्या है, आ, मादा कुत्ते के लिए हिंदी और अंग्रेजी में दोनों में बहुत अच्छे शब्द नहीं हैं, तो मैं मादा कुत्ता ही बोलूंगा, ठीक है। और ये पहली फीमेल थी जिसने मेरा रास्ता रोका था, भले दूसरे प्रजाति की थी।
सो, uh, मैं लेके उतरा और उन्होंने रोका। फिर मैंने उनको किस्सा बताया कि जख्मी मिली थी। हाँ बेटा कुत्ता ठीक हो गया। मैंने बताया कि वो जख्मी मिली थी, वो उसको मैं लेके आया तो वो खुश थे कि हाँ चलो किसी का इंतजार नहीं किया, सीधे डॉक्टर को रश किया और इलाज करवा दिया। फिर उन्होंने इनवाइट किया मुझे, बोला कि हाँ बेटा आओ लंच पे, डिनर पे आओ। तो मुंबई में एक और प्रथा है कि आप जिंदगी जीने के लिए ना वीकेंड का इंतजार करते हो। तो वहां पे फिर मैं सैटरडे को उनके घर पहुंचा। जब सैटरडे को उनको घर पहुंचा तो उनके घर पे उनकी बेटी भी आई थी, बेटी का नाम था रश्मि। वो सात साल पहले she was married, कुछ अफसोस नहीं मुझे उसका। So seven years back she got married और अब वो यहाँ पे मिलने आती रहती थी अपने पेरेंट्स से। तो मैं घर में घुसा ना तो मैं देखा बहुत सारी फोटोज लाइन से लगी हुई हैं। उ-, उस हर फोटो में एक लड़के की फोटो कॉमन थी, एक लड़का हर एक फोटो में ऑलमोस्ट दिख रहा था। मैं देखते देखते अंदर गया, रश्मि चाय लेके आई, बे-, बैठा और, अ, मैं देख ही रहा था एक फोटो को कि रश्मि ने खुद से बताया कि ये मेरे भाई की फोटो है, भाई का नाम विक्की है। तो अब मेरा फ्लैशबैक चालू हो गया। पहला दिन जब माँ ने बोला था कि विक्की ब्रेड ले आओ, तो गिली दौड़ते हुए आई थी मेरी तरफ। उसने लेफ्ट राइट देखा, झुकी, वो शायद इस विक्की को देख रही थी या जो भी है। एक फोटो और देखा तो उसमें उसी लड़के की फोटो पे माला चढ़ी हुई थी। तो मैंने फिर उत्सुकता में मैंने पूछा कि रश्मि क्या हुआ विक्की को? तो रश्मि ने कहानी बताई कि सात साल पहले जब मेरी शादी हुई थी तो मुझे लगा कि हाँ घर में थोड़ी रौनक या कुछ बना रहे, सब सब ऐसा ना हो कि सब डल हो जाए, तो मैंने लैब्राडोर को गिफ्ट किया था और ताकि घर में हलचल बनी रहे। और धीरे धीरे वो घर में ही पलने बढ़ने लगा और इसका नाम भी गिली विक्की नहीं रखा था, उसका भाई विक्की, क्योंकि उसको गिलक्रिस्ट बहुत पसंद था, तो कुत्ते का नाम उसने ही गिली रखा था। और बस वो हलचल बनाने के लिए घर में रहता ही था। एक दिन उसके उसके डेली रूटीन ये था कि वो रोज़ जाता था घनसोली स्टेशन पे और रेलिंग कूद के ट्रेन पकड़ता, गाना सुनते हुए पटरी पे जाता था, ट्रेन पकड़ता था और कॉलेज जाता था। और गिली उसको रेलिंग तक छोड़ने जाती थी, वहाँ तक भौंकती थी और वापस आ जाती। एक दिन वो रेलिंग कूदा, गया, गाना सुनते हुए और ट्रेन की आवाज़ नहीं सुन पाया। तो उसके बाद से विक्की नहीं है। और फिर मैं गिली की तरफ देखा और शायद एक मिनट रश्मि, रश्मि ने क्या बोला मैं सुन नहीं पाया। क्यों? क्योंकि मुझे पहले दिन से गिली पटरियों पे जाने से रोक रही थी, जैसे वो भौंक भौंक के चिल्ला चिल्ला के कह रही हो कि विक्की इस बार तुम्हें नहीं जाने दूंगी, इस बार तुम्हें नहीं जाने दूंगी।
तो सात साल पहले शादी हुई और ये किस्सा जब रश्मि ने बताया उसके बाद तीन साल हो चुके थे, लगभग आठ दस साल। मैं गूगल पे सर्च कर रहा था एवरेज लाइफ ऑफ लेब्राडोर, दस साल होते हैं एवरेज लाइफ ऑफ लेब्राडोर। तो अब गिली मेरे साथ नहीं थी, गिली की ने अपना ज़िंदगी, अपनी ज़िंदगी जो जीनी थी वो जी चुकी थी, पर कहीं ना कहीं लगता था गिली है तो मैं कभी भी पटरियों पे या इधर लाइक मैं ऐसे कभी नहीं जाता, तो मुझे लगता था कहीं ना कहीं गिली होगी, ध्यान रहता था। फिर मैं रिसेंटली गुड़गांव शिफ्ट हुआ। गुड़गांव में ना हर जगह क्या है कि वन वे है, पता नहीं क्यों ये बनाया गया कि हर रोड के लिए वन वे है। तो एक बार वन वे पे मैं रॉन्ग साइड से जा रहा था, तो एक, एक कह सकते हैं जो लोकल कुत्ता होता है, मैं बाइक से जब राह जा रहा था उसने भौंका भौंका और मुझे रिटर्न कर दिया। तो मुझे लगा शायद गिली कहीं ना कहीं है जो मुझे देख रही है। तो यही कहानी थी मेरी और गिली की। एक आधिकारिक सूचना, इस कहानी के सभी पात्र काल्पनिक है, इसका किसी असली जीवन से कोई संबंध नहीं है। यदि, यदि किसी के जीवन से कोई संबंध स्थापित, स्थापित होता है तो वो मात्र एक संयोग है। धन्यवाद। अभिषेक नाम है मेरा और Paperwiff ने मुझे भौकाली पोएट भी प्रदर्शित किया है। Paperwiff के, अ, जो भी आता है Instagram पे। धन्यवाद Paperwiff मुझे यहाँ पे अपॉर्चुनिटी देने के लिए, कहानी सुनाने के लिए। धन्यवाद।